So guys, welcome back to my channel. तो हम लोग आ गए हैं जहाँ हम लोग रहते हैं। तो यहाँ धनवी रो रही है क्योंकि गुंजन अभी ऑफिस चले गए हैं। सुबह के 10 बजे अभी हम लोग पहुँचे हैं यहाँ, तो वो ऑफिस निकल गए हैं। और यहाँ मैं नाश्ता फटाफट से बना रही हूँ क्योंकि अभी मेड वेड कुछ अभी आई नहीं है, वो शाम को आएंगे कि सुबह पता नहीं, अभी फ़ोन करना पड़ेगा। और यहाँ पे मैंने खिचड़ी चढ़ा दिया है और खिचड़ी और आलू का चोखा जिसको भरता कहते हैं वो अभी बनाऊँगी। और अभी धनवी को भी वही खिला दूँगी, मैं भी खा लूँगी। और गुंजन अभी दोपहर में आएंगे तो वो भी वही खा लेंगे लंच में।
रो रही है, मिरर में देख के रो रही है, भागी।
फिर दिन भर निकल गया घर की सफाई वगैरह में। शाम होते ही निकल गई मैं करवा चौथ के लिए कपड़े सिलने देने थे मुझे मार्केट में। और यहाँ पे गांधी मैदान आए हैं अभी गुंजन हमें लेकर के। यहाँ पे Disneyland carnival लगा है Hazaribag में, यहाँ गांधी मैदान में बड़ा सा मेला है। तो अब ये मेला उठने वाला है, तो गुंजन ने बोला चलो एक बार घूम के आ जाते हैं, धनवी को झूला झुलाने ले चलते हैं। तो यही सोच के हम लोग आ गए, धनवी थोड़ा एंजॉय कर लेगी। ये देखिए,
आते साथ ही हम लोगों ने गोलगप्पे खाए, गोलगप्पे बहुत अच्छे थे। और उसके बाद अभी अंदर जाने के लिए टिकट लेना पड़ेगा, 30 रुपये टिकट है पर पर्सन। तो धनवी का नहीं लगा, मेरा और गुंजन हम दोनों के लिए हम लोगों ने टिकट लिया 30 30 60 रुपीज़। और अभी चलते हैं अंदर, अंदर का सब कुछ आपको दिखाएंगे आगे। वीडियो पे नए हैं तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। आगे मज़ा आएगा, पूरा ब्लॉग ज़रूर देखिएगा। धनवी आते ही हाथों में उसके कैंडी दिख रहा है आपको, उसने।
और अंदर Disneyland का जो होता है ना ग्लिम्स, उस तरह का टावर वगैरह बनाया हुआ था। ये देखिए यहाँ पे उस तरह के स्ट्रक्चर्स बनाए हुए थे, तो देख के अच्छा लग रहा था। सजाया रखा था इन लोगों ने मेन एंट्रेंस में। घुसते साथ ही आपको ये नज़ारा दिखेगा।
तो चलिए दिखाते हैं आपको यहाँ क्या क्या मिल रहा है, कि किस किस चीज़ का स्टॉल है। देखिए अचार का, पापड़ का यहाँ पे स्टॉल है, यहाँ बर्तन का स्टॉल है। सारे स्टॉल्स मैं आपको दिखाऊंगी, सारी चीज़ें दिखाऊंगी। ये देखिए चश्मे का स्टॉल है, इयररिंग, नेक पीस जो जिनको लेना ले सकते हैं। फिर हम लोग पहुँच गए ये पाचक, जयपुरी पाचक की दुकान पे। यहाँ पे जो हमने बहुत सारे पाचक खरीदे और टेस्ट कर कर के ख़रीदा है। तो देखिए क्या क्या ख़रीदा है हमने।
बच्चा बड़ा सब खा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं।
हम्म। नो, इतना मजा नहीं है, ये मजा है।
तो यहाँ पे हम लोग टेस्ट कर रहे थे कि कौन सा पाचक लेना है। अच्छा लग रहा था, बहुत वेराइटी था यहाँ पे, जो मुँहवास होता है वगैरह वगैरह बहुत सारी चीज़ें थी। तो सब टेस्ट कर कर के हम लोग यहाँ पे चख रहे हैं। और धनवी इधर भाग रही थी, उसे खेलना था, उसका खड़े एक जगह टिक के रहती नहीं है। और देखिए क्या क्या मिल रहा है यहाँ मतलब मेले में। की चेन है, बहुत सारी चीज़ें हैं। यहाँ पे चप्पल, जूते, सैंडल सब मिल रहा था। उसके बगल में खिलौनों की दुकान थी और जो घर में एक्सेसरीज़ छोटे मोटे चीज़ चाहिए होती है वो थे। कप एंड सॉसर, देखिए चीनी मिट्टी के बर्तन सब कुछ मिल रहे थे यहाँ पे। बहुत बड़ी स्टॉल थी ये। और फिर यहाँ पे बैग्स के स्टॉल थे।
हैंडबैग के, यहाँ पे एडी वाली ज्वेलरी थी वो उसके स्टॉल्स थे। फिर कस्टमाइज़ आप पेन स्टैंड वगैरह बना सकते हो वो थे। तो बहुत अच्छे अच्छे स्टॉल्स थे। नाइट लैम्प देखिए ये मुझे बहुत अच्छा लगा। फिर ऐसे एक नहीं बहुत दुकान, मतलब बहुत सारे स्टॉल्स थे। और यहाँ पे देखिए लकड़ी के ये सारे जितने चीज़ें दिख रही हैं सब लकड़ी का है, घड़ी, वॉच, बहुत कुछ, चिप्स वगैरह अलग अलग तरह के, वैरायटी बहुत ज़्यादा थी। देख के बहुत मज़ा आ रहा था। बहुत सारी चीज़ें हमने ली भी हैं, वो आपको दिखाएंगे आगे। फिर यहाँ पे खाने पीने के छोटे छोटे स्टॉल्स भी लगे हुए थे। चलिए अंदर चलते हैं। अभी मेले के अंदर झूला, मेला मतलब झूला, तो झूला तो झूलना ही है। चलिए अंदर चलते हैं, देखते हैं क्या करते हैं, आगे आपको दिखाते हैं।
धन्वी को कार में बैठना है, चलिए चलते दिखाते हैं।
40 का लाओ, इसको पकड़ाओ धीरे की ना। अच्छा से पकड़ लो।
पकड़ो इसको, पकड़ो। धन्वी बाय
तो धन्वी यहाँ पे अपना कार राइड एंजॉय कर रही है।
बाय।
इसके बाद ट्रैम्पोलिन में भी जाने का उसने ज़िद किया। और यहाँ सामने देखिए कूदने वाला भी है, ये मिकी माउस वाला। इसमें धन्वी अभी छोटी है, नहीं कर पाएगी। फिर यहाँ पे गोल गोल राउंड राउंड एक झूला था और यहाँ ब्रेक डांस है और इसके बगल में बिजली झूला था। अब यहाँ से उतर गई है धन्वी कार से, अब इसे जाना है ट्रैम्पोलिन में कूदने के लिए। तो ट्रैम्पोलिन में ये चली तो गई, उसके बाद ये डर रही थी, देखो कैसे रुक गई, इसे डर लग रहा था। फिर हमने एक्साइट किया इसे, बोला बोल बोल के बोल बोल के, फिर भी ये डर डर के डर डर के चीज़ें मतलब कूद रही है, कूदना भी नहीं चाह रही है, बहुत डर रही है, थोड़ा कूद रही फिर डर रही है। फिर जब एक बच्चा अंदर गया ना, उसके बाद धन्वी पूरा एक्साइट हो गई और मतलब पूरा एक्साइटेड होकर के फिर जंप करना शुरू कर दी। फिर जब तक धन्वी जंप कर रही है, हम आपको एक और नए नए झूले दिखाते हैं। ये मिक्सर है, यहाँ देखो लोग चिपके हुए हैं, खड़े हैं, <laughs> दिख रहा होगा आपको। मैं देख के डर गई कि भाई इसमें नहीं बैठ जा सकती मैं, वो खड़े हो जाएंगे, चिपक जाएंगे और गोल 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 घुमाएंगे। अब धन्वी का ट्रैम्पोलिन से उतर गई है, अब इसे कह रही है अब ये झूला झूलूंगी वो झूला झूलूंगी। मैं वॉइस ओवर इसलिए कर रही हूँ क्योंकि गाना बज रहा था ना, तो इस वजह से आवाज़ भी सुनाई नहीं देगा। ये वाला झूला, ये झूला मुझे अच्छा लग रहा था <laughs> देखने में। तो चलिए आगे इसमें बैठेंगे, ब्रेक डांस में भी अभी बैठेंगे हम लोग। चलिए चलते हैं ब्रेक डांस में। फिर हम लोग उधर जाने वाले थे, वैसे ही हमें दिख गया जलपरी carnival, तो हमने सोचा पहले इधर चलते हैं, जलपरी देख करके आते हैं। कभी देखा नहीं, अंदर से एक्साइटमेंट हो रहा था हमें। 100 रुपीज़ पर पर्सन था और 3 साल के ऊपर के बच्चों का भी टिकट फुल लग रहा था, पर धन्वी का हमने लिया नहीं। ये देखिए जलपरी carnival, मेरा और गुंजन का ही हमने लिया टिकट। और अभी चलते हैं अंदर, आपको जलपरी दिखाते हैं। जिंदा जलपरी है अंदर, मैंने कभी देखा नहीं है, सामने से नहीं देखा, टीवी में देखा है, वीडियोस देखे हैं, सामने से कभी नहीं देखा। तो चलिए अंदर चलते हैं, अंदर कुछ इस तरह का नज़ारा है। फिर जब आगे देखा तो मैं देखी कि ये जलपरी नहीं, ये जलपरा है।
यहाँ पे तो ये ऐसे मास्क लगा करके और इस तरह से था, पर ठीक है, ये अच्छा लगा। अभी देखिए जलपरी यहाँ दिखी हमें, तो यहाँ दो दो जलपरी है अंदर। ये जलपरी कैसी दिखती है आपको दिखाते हैं। ये देखिए धन्वी को देखा, धन्वी के लिए उसने हार्ट भी बनाया और धन्वी के साथ पुची भी दिखी पानी के अंदर ही। मतलब मैं ये सोच रही थी कि इन लोग पानी के अंदर रह कैसे रहे इतने देर तक। और जो ड्रेस पहना हुआ था इन लोगों ने वो जलपरी वाला ही था। काफ़ी देर देर तक ये लोग पानी के अंदर रह रहे थे, बहुत सारी एक्टिविटी करके दिखा रहे थे, वो भी मैं आपको दिखाती हूँ। और फिर ऊपर जा रहे थे, सांस ले रहे थे, फिर आ रहे थे। मतलब काफ़ी मेहनत लगती है ये सब करने में। देखिए धन्वी के साथ <laughs> उसने हाई भी किया, फ़ोटो भी क्लिक कराए, बहुत अच्छा लगा धन्वी को भी। मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। ये अलग अलग तरह की बहुत सारे करतब नहीं होता है पानी के अंदर करके दिखा रहे थे। ये हुनर है जो इनके पास है, सबके पास नहीं होता है। पानी के अंदर इतने देर तक सांस रोक के रहना, फिर बाहर निकलना, सांस थोड़ी देर लेते हैं, फिर आते वापस वही एक्टिविटी करते हैं। और कितने देर तक कर रहे होंगे, मैं वही सोच रही हूँ कि मेला जब से शुरू हुआ है तब से ये रोज़ यही काम कर रहे हैं। कितना मेहनत लगता होगा ना, ये भी इनका काम है, इनसे इनका घर चल रहा है। तो चलिए बाहर निकल गए हम लोग, अब चलते हैं झूले की तरफ।
तो यहाँ पे आ जाओ, यहाँ पे अभी चलते हैं। एक झूला हम लोग भी झूलेंगे अभी, बहुत दिनों के बाद झूला झूलने वाले हैं। और इसमें तो मेरे को नहीं हो पाएगा, मेरे से यहाँ पे इतना खत्म हो गया अंदर में जो भी था।
तो फिर हम लोग आगे यहाँ पे ये जो ट्रेन राइड है ना, ये 80 रुपीज़ पर पर्सन है। तो पहले हमने सोचा कि यहाँ जाते हैं। धन्वी को झूला देख के जो एक्साइटमेंट हो रहा था ना, धन्वी सब झूले पे कह रही थी बैठूंगी। वैसे तो उसे एक पकड़ के गोल घुमा दो ना डर जाती है, पता नहीं उसे डर भी नहीं लग रहा था।
कर रही थी और हम लोग आके
झूले में बहुत एंजॉय बैठ गए हैं। अभी इसमें कोई और बैठा नहीं, वो बोले और भी लोग आएंगे बैठेंगे तब चालू करेंगे, तो हम लोग वेट कर रहे थे। फिर झूलने के बाद हम लोग ने ये झूला देखा, ये देख के तो मेरी हालत ख़राब हो गई। इतना चिल्ला रहे थे लोग, मेरी तो हिम्मत नहीं हुई इसमें जाके बैठने का, मैंने सोचा भी नहीं, बहुत डर लग रहा था। और जो अभी हमने ट्रेन राइड लिया उसमें भी डर लग रहा था। <laughs> चलिए अभी यहाँ पे चलते हैं ब्रेक डांस में। फाइनली ब्रेक डांस में बहुत दिनों के बाद मैं जा रही हूँ बैठने के लिए।
गुंजन को भी बहुत सारे झूले झूलने का बहुत मन कर रहा था, इसमें भी जाने का मन था। तो चलिए अभी चलते हैं, डरते डरते आए हैं क्योंकि बहुत दिनों बाद झूलेंगे ना, देखते हैं कैसा लगता है। धन्वी पापा के साथ बैठ गई, मतलब गुंजन के साथ, और मैं अकेली बैठ।
तो धन्वी गुंजन के साथ बैठी और मैं फिर इधर अकेले बैठी थी क्योंकि सीट छोटा छोटा था। और बाहर झूल के निकली हूँ, जो सर घूम रहा है, जो चक्कर आ रहे थे मुझे ऐसे लग रहा था मैं वॉमिट कर दूँगी, बहुत गंदा चक्कर आ रहा था।
उसके बाद हम लोगों ने यहाँ पे अचार ख़रीदा। यहाँ देखिए बहुत सारे तरह के अचार मिल रहे थे, तो हम यहाँ पे ख़रीद रहे हैं बहुत सारे अचार। आम का अचार हमने दो तरह का ख़रीदा, फिर एक ड्राई फ्रूट का था, वो चटनी ही था अचार बोल के, मतलब एक ही जैसा था, तो वो लिया हम लोगों ने, बहुत अच्छा लगा। और धन्वी यहाँ पे लॉलीपॉप ले रही है।
ये बांस का है।
ये देखिए ये जो अचार है बांस का अचार है, गोल गोल जो दिख रहा था।
ये ओल है, ये लहसुनाद है, लहसुन है, आम है, मिक्स है।
अच्छा,
आम ले ले क्या?
ले लो, आम ही ले लो।
आम दे दीजिए थोड़ा। कैसे आम?
तो यहाँ पे जो भी चीज़ें ले रहे थे हम पहले टेस्ट कर रहे थे, उसके बाद ले रहे थे। और हम लोग 3-4 बार बहुत ज़्यादा टेस्ट भी कर लिए। <laughs> बहुत सारी चीज़ें लिए भी, तो भैया बहुत सारा टेस्ट भी करवा दिए, तो अच्छा लग रहा था। और यहाँ पर नमकीन वगैरह मिल रहा था, मीठा जो गाजा होता है, बालूशाही, इमरती, पान, ये सब मिल रहा था। मैंने सारे स्टॉल्स आपको दिखाए, एक भी नहीं छोड़ा, सब कुछ सारे झूले दिखाए हैं। तो वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। ये कार्निवल हर साल लगता है यहाँ पर गांधी मैदान में, पहली बार मैं आई थी, मुझे बहुत अच्छा लगा। चलिए।